इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा kinematics का लेक्चर नंबर 16 और friction का पार्ट 2 यानी घर्षण का पार्ट 2। ऑलरेडी मैं आपको friction का फर्स्ट पार्ट अपलोड कर चुका हूं और वहां मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया था कि friction का मीनिंग क्या होता है और दो टाइप के friction आपको एक्सप्लेन किए थे, एक तो static friction और एक काइनेटिक friction. और डिटेल में मैंने आपको काइनेटिक friction को वहां पे एक्सप्लेन किया था और इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा static friction की थ्योरी और उस पर बेस्ड क्वेश्चन। अब देखो static friction यानी स्थैतिक घर्षण। स्थैतिक घर्षण यानी static friction का मीनिंग क्या होता है। देखो ये मेरे पास एक 5 किलोग्राम का बॉक्स है, राइट। ये मेरे पास एक बॉक्स है और जिसका मास है 5 किलोग्राम, ठीक, और ये किसी सरफेस के ऊपर रखा हुआ है इस तरीके से, ठीक। मैं तुमसे बोलूं कि ये रेस्ट में है, ठीक है ना, ये किस में है, रेस्ट में। If the body is in rest, if the body is in rest and tends to move, इसका मतलब क्या है? देखो इसका मीनिंग ये है कि अगर बॉडी रेस्ट में है और चलने ही वाली है लेकिन चली नहीं है, तो टेंड्स टू मूव का मतलब क्या है कि चलने ही वाली है, चली नहीं है। तो यहां जो friction जनरेट होगा उसे हम बोलते हैं static friction यानी स्थैतिक घर्षण। जब बॉडी रेस्ट में हो और चलने ही वाली हो लेकिन चली ना हो, टेंड्स टू मूव, तो वहां जो friction जनरेट होता है that is known as static friction और उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं एफ एस से, static friction, ठीक है। अब देखो यहां हम एक टर्म एक्सप्लेन करेंगे, उसका नाम है म्यू एस। म्यू एस का मतलब क्या होता है? Coefficient of static friction, static friction यानी स्थैतिक घर्षण गुणांक। देखो मैंने आपको friction के पार्ट 1 के अंदर आपको चीजें बताई थी, जब मैंने आपको friction स्टार्ट किया था वहां एक्सप्लेन किया था कि जो म्यू होता है वो कोफिशिएंट ऑफ friction होता है, ठीक है, यानी कितनी सतह, कोई सतह कैसी है, खुरदरी है या चिकनी है, उसकी वैल्यू को बताने के लिए म्यू को डिफाइन करते हैं, ठीक है। म्यू क्या करता है, उस सतह की चिकनी है खुरदरी है उसकी वैल्यू बताता है, उसका मान बताता है। और म्यू दो टाइप से एक्सप्लेन करते हैं, एक तो जब बॉडी मोशन में हो तो वहां काइनेटिक friction की बात कर रहे थे, तो काइनेटिक friction के अंदर जो टर्म निकल के आएगी जिसे हम म्यू के बोलते हैं, वो क्या होता था, कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक friction. और जब बॉडी रेस्ट में होती है तब वहां जो म्यू होता है उसे हम म्यू को क्या बोलते हैं, म्यू एस। जब बॉडी रेस्ट में होती है तब उसे बोलते हैं mu S, that is coefficient of static friction. ठीक, अब देखो, अब मैं आपके सामने एक चीज लिख रहा हूं कि म्यू के और म्यू एस, इन दोनों में कौन सा बड़ा होगा, कौन सा ग्रेटर होगा। अब आप देखो, अब मेरे पास एक बॉडी है और ये बॉडी रेस्ट में है। अब जब बॉडी रेस्ट में है उसमें जो मैं फोर्स लगाऊंगा उसको मोशन में लाने के लिए, ठीक है। अब देखो वो बॉडी जिस जो बॉडी रेस्ट में थी आपने उसमें फोर्स लगाया और बॉडी किसमें आ गई, मोशन में। अब बॉडी मोशन में, अब आप उसको ढकेल के ले जा रहे हो, तो अब आप जो उसको ढकेल के ले जा रहे हो तब आप ज्यादा फोर्स लगा रहे हो, या जब बॉडी रेस्ट में थी तब आपने ज्यादा फोर्स लगाया था। ऑब्वियस सी बात है, जब बॉडी रेस्ट में थी तब आपने उसको मोशन में लाने के लिए ज्यादा फोर्स लगाया था इन कंपैरिजन ऑफ दैट कि अब वो चल रही है, आप जब उसमें फोर्स लगा रहे हो। इसका मतलब जब आप बॉडी रेस्ट में थी तो उसमें आपने ज्यादा फोर्स लगाया उसको मोशन में लाने के लिए, तो इसका मतलब क्या है कि म्यू एस क्या होगा, बड़ा होगा म्यू के से। क्लियर? तो इसको मैं बोल सकता हूं कि mu S is greater than mu K. अगर मैं इन दोनों का रेशियो यहां से निकालूं तो देखो रेशियो क्या आ जाएगा, mu K upon mu S less than one. तो ये आ गया रेशियो किसका, म्यू के और म्यू एस का। अगर मैं इसको ऐसे लिखना चाहूं कि mu S upon mu K is greater than one, मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, दोनों सही है। जब म्यू के ऊपर हो और म्यू एस नीचे हो तब तो होगा लेस देन वन, और जब म्यू एस ऊपर हो और म्यू के नीचे हो इसका मतलब क्या होगा, ग्रेटर देन वन। आप देख लो इसको सिंपल यहां से ऐसे भी समझ सकते हैं। क्या मैं इस बात को ऐसे नहीं लिख सकता कि mu S greater than mu K, तो mu S upon mu K क्या आ जाएगा, ग्रेटर देन वन, सिंपल। यही तो चीज मैंने बोली थी। आप देखो तो इन दोनों का रेशियो क्या होता है, ये होता है। ठीक, अब देखो आप, अब अगर ये बॉडी है तो इस बॉडी पर मैं एक फोर्स लगा रहा हूं, दैट इज वन न्यूटन का फोर्स है। वो कितना फोर्स है, वन न्यूटन का फोर्स। हम इस बॉडी पर जो फोर्स लगा रहे हैं उस फोर्स को हम बोलते हैं अप्लाइड फोर्स। क्या बोलते हैं उसको हम, अप्लाइड फोर्स, यानी आरोपित बल, अप्लाइड फोर्स, आरोपित बल। मान के चलो ये जो बॉडी फाइव किलोग्राम की है, ठीक है, अब मैंने इस पर एक न्यूटन का फोर्स लगाया तो बॉडी मोशन में नहीं आई, ठीक है। मैंने इस पर दो न्यूटन का फोर्स लगाया, अभी भी बॉडी रेस्ट में, मोशन में नहीं हुई। अगर मैंने इस पर तीन न्यूटन का फोर्स लगाया, अभी भी बॉडी रेस्ट में है। अगर मैंने इस पर चार न्यूटन का फोर्स लगाया, अभी भी बॉडी रेस्ट में है। मैंने इस पर पांच न्यूटन का फोर्स लगाया, अभी भी बॉडी रेस्ट में है, ठीक है। मान के चलो इस बॉडी को मैं सिक्स न्यूटन फोर्स से ज्यादा लगाने पर ये बॉडी मोशन में आएगी। ध्यान से सुनना, मैंने आपसे बोल रहा हूं कि इस बॉडी को 5 किलोग्राम की बॉडी पर अगर आप 6 न्यूटन से ज्यादा फोर्स लगाओगे, 6 न्यूटन से थोड़ा सा भी ज्यादा लगाओगे, 6.01, 6.02, 6.03, 6 से ज्यादा हो बस, 6 से 6.01 भी होगा तभी भी ये बॉडी मोशन में आ जाएगी, मैं आपसे बोल रहा हूं। मतलब ये बॉडी 5 न्यूटन फोर्स तक भी रेस्ट में है, लेकिन अब मैं बोल रहा हूं आपसे 6 न्यूटन फोर्स लगा दो, 6 न्यूटन फोर्स लगा दोगे तब भी बॉडी रेस्ट में होगी, लेकिन अगर आप 6 से ज्यादा लगाओगे 6.01 तो भी बॉडी किसमें आ जाएगी, ये मोशन में आ जाएगी। तो यहां से एक टर्म देखो, मैं क्या आपसे क्या बोल रहा हूं, मैं आपसे ये बोल रहा हूं कि मैंने 1 न्यूटन फोर्स लगाया, 2 न्यूटन फोर्स लगाया, 3 न्यूटन फोर्स लगाया, 4 न्यूटन फोर्स लगाया, 5 न्यूटन फोर्स लगाया, बॉडी नहीं मूव करी। इसका मतलब मैं किसको कहूं static friction, एक को कहूं, दो को कहूं, किसको बोलूं static friction? तो कहने का मीनिंग क्या है कि कभी भी static friction can not be calculated, can not be calculated. Static friction को हम कैलकुलेट नहीं कर सकते। सबसे बड़ी बात है static friction को हम कैलकुलेट नहीं कर सकते, तो फिर कैलकुलेट क्या करेंगे? अब आप देखो 5 न्यूटन तक मैंने फोर्स लगा लिया, बॉडी मोशन में नहीं आई। मैंने न्यूटन का फोर्स लगाया तो बॉडी चलने ही वाली है, चली नहीं है। लेकिन जैसे ही मैं 6 न्यूटन से 6.01 फोर्स भी लगा दूंगा तो बॉडी मोशन में आ जाएगी। दोबारा मैंने इस पर 5 न्यूटन फोर्स लगाया तो बॉडी रेस्ट में ही है, मोशन में नहीं आई। लेकिन जैसे ही मैंने 6 न्यूटन का फोर्स लगाया तो बॉडी चलने ही वाली है, चली नहीं है। लेकिन जैसे ही मैंने इसको 6.01 यानी 6 से हल्का सा ज्यादा भी फोर्स लगा दिया तो बॉडी मोशन में आ जाएगी। इसका मतलब क्या है कि friction की जो लास्ट वैल्यू है 6, 6, वो friction की, static friction की मैक्सिमम वैल्यू है। ठीक है, तो 6 क्या है? friction की, static friction की मैक्सिमम वैल्यू। और इस मैक्सिमम वैल्यू को, static friction की मैक्सिमम वैल्यू को हम बोलते हैं limmiting friction. क्या बोलते हैं? limmiting friction, that is सीमांत घर्षण। तो एक रिलेशन होता है ये 0 is less than F is less than F S maximum. मतलब क्या है कि ये एफ एस मैक्सिमम का मतलब क्या है कि limmiting friction, क्या बोलते हैं इसको हम? limmiting friction, limmiting friction यानी सीमांत घर्षण। तो जब static friction की वैल्यू मैक्सिमम हो गई 6, उसको हम क्या बोलते हैं? limmiting friction. और देखो limmiting friction जो होता है वो वैल्यू क्या होती है? कांस्टेंट। क्या होती है? फिक्स, कांस्टेंट होती है ये, ठीक है। यानी 6 is the constant value of maximum static friction.
और इसको हम क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट भी कर सकते हैं। तो it can be, it can be calculated, it can be calculated. दो बात बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि कभी भी static friction को कैलकुलेट नहीं कर सकते, लेकिन मैक्सिमम static friction को, जिसी को, उसको क्या बोल रहा हूं मैं, limmiting friction, that is FL. क्या बोल रहा हूं मैं, limmiting friction को एफएल, इसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन static friction को कैलकुलेट नहीं कर सकते। सिंपल। और limmiting friction क्या होता है, कांस्टेंट होता है, क्लियर। और दूसरी बात, अब ये जब बॉडी मोशन में आ गई तो मोशन में कब आई होगी, जब आपने उस पर जो फोर्स लगाया है उस limmiting friction से क्या होगा, ज्यादा। तो सिंपल बात है, अगर बॉडी आपको मोशन में रखनी है तो उसका हमेशा क्या होगा, अप्लाइड फोर्स, क्या होगा, अप्लाइड फोर्स ज्यादा होगा limmiting friction से। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। कब के लिए, जब बॉडी किसमें हो, मोशन में, बॉडी इज मूविंग, क्लियर। तो बॉडी मूव कर रही होगी तो उस पर हमेशा अप्लाइड फोर्स ज्यादा होगा limmiting friction के। समझ में आ रहा है, क्योंकि limmiting friction क्या था इस पर 6, और जैसे ही मैंने 6 से ज्यादा फोर्स लगा दिया, अप्लाइड फोर्स क्या हो गया, ज्यादा, तुरंत बॉडी क्या करने लगी, मूव करने लगी, ठीक है। और देखो जो static friction होता है ना, static friction एक एडजस्टेबल फोर्स होता है, अपने हिसाब से एडजस्ट करता है। तो मैं ये भी बोल सकता हूं कि जो एफएस होता है वो क्या होता है, एडजस्टेबल फोर्स, एडजस्टेबल फोर्स, ये अपने अकॉर्डिंग चीजें एडजस्ट करता है, ठीक है। अपने हिसाब से friction इसका एडजस्ट रहता है कि 1 चाहिए, 2 चाहिए, 3 चाहिए, 4 चाहिए। अब देखो, अब एफएस का फॉर्मूला क्या होता है, बहुत कंफ्यूजन होता है। देखो कभी भी एफएस का कोई भी फॉर्मूला नहीं होता इस दुनिया में, इस पूरी फिजिक्स के अंदर एफएस का कोई फॉर्मूला एग्जिस्ट ही नहीं करता। फिर किसका फॉर्मूला एग्जिस्ट करता है, एफएल का, दैट इज limmiting friction, यानी static friction की मैक्सिमम वैल्यू को हम limmiting friction बोलते हैं। तो limmiting friction का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, वो होता है एफएल बराबर म्यू एस इंटू एन। एन क्या है, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स। तो एफएल का फॉर्मूला क्या होता है, म्यू एस इंटू एन। और एक फॉर्मूला होता था काइनेटिक friction का, वो क्या होता है, म्यू के इंटू एन। ये आपका किसका होता है, काइनेटिक friction का। तो दो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको समझो आप कि इस दुनिया के अंदर, इस पूरी फिजिक्स के अंदर एफएस नाम की कोई टर्म एग्जिस्ट नहीं करती है, यानी एफएस का कोई फॉर्मूला एग्जिस्ट नहीं करता, एफएस का कोई फॉर्मूला एग्जिस्ट नहीं करता, और म्यू एल नाम की भी कोई टर्म एग्जिस्ट नहीं करती। तो आप ये सोच रहे हो कि एफएल आ रहा है तो यहाँ मैं म्यू एल लगा दूं, नहीं, वो म्यू एस ही होगा। एक्चुअल में एफएल क्या है, static friction की मैक्सिमम कंडीशन, ठीक है ना। तो याद रखना एफएस नाम की कोई भी चीज एग्जिस्ट नहीं करती है और ना म्यू एल नाम की कोई चीज एग्जिस्ट करती है। म्यू एस होता है या म्यू के होता है या एफ के होता है या एफ एल होता है, जिसको मैं बोल रहा हूं एफएस मैक्सिमम।
ठीक है, तो ये चीज इंपॉर्टेंट थी। और दूसरा मैं आपको बता चुका हूं कि अगर बॉडी मोशन में होगी, जब बॉडी मूव कर रही होगी, तो उसका मतलब क्या है, उस पर अप्लाइड फोर्स क्या होगा, ज्यादा लिमिटिंग फोर्स है। ठीक, इसके बाद मैं आपको क्वेश्चंस करूंगा static friction पर, तब तक ये चीजें नोट करो। अब देखो क्वेश्चंस, ठीक है, क्वेश्चन बोल रहा है कि हमारे पास एक बॉडी है, एक बॉक्स है और जिसका मास दे रखा है आपको 4 किलोग्राम, ठीक है, ये 4 किलोग्राम का बॉक्स है और इस पर अप्लाइड फोर्स लग रहा है 6 न्यूटन का। कितना? 6 न्यूटन का। हमसे बोल रहा है क्वेश्चन कि फाइंड द friction force, हमें बताना है घर्षण बल, ठीक है ना। तो फाइंड द friction force यानी घर्षण बल निकालना है, कब? जब ये बॉडी किसमें हो? रेस्ट में। When body is at rest, जब बॉडी किसमें हो? रेस्ट में। तो हमें यहां friction force बताना है जब ये बॉडी किसमें हो? रेस्ट में। और आपको यहां एक डाटा और गिवन है म्यू एस, और म्यू एस की वैल्यू दे रखी हो कितनी? 0.2, ठीक है। तब के लिए हमें क्या निकालना है? friction force निकालना है जब बॉडी किसमें हो? रेस्ट में। अब जब बॉडी रेस्ट में होगा तो हम क्या निकालेंगे? limmiting friction. ये तो मैं भी बता चुका हूं, क्योंकि static friction को हम कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो हमें क्या निकालना है? limmiting friction. और limmiting friction की जो वैल्यू है वो कितनी होगी? Mu S into N, simple. अब आप देखो म्यू एस की वैल्यू कितनी है? 0.2। अब एन हमें निकालना है यहाँ पे, तो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स कहाँ लगता है? ऊपर की तरफ, और इस बॉडी का जो वेट है कहाँ लगेगा? डाउनवर्ड डायरेक्शन में, दैट इज एम जी। और नॉर्मल रिएक्शन फोर्स कहाँ लगता है? ऊपर की तरफ। तो एम जी की वैल्यू कितनी होगी? मास कितना है इसका? 4, और जी की वैल्यू मान लो 10, तो कितना आ जाएगा? 40, ठीक है। तो एन किसके बराबर हो जाएगा? 40 के बराबर। तो यहां क्या पुट कर दो आप, एन की वैल्यू 40, तो 42 नहीं यानी 88.0, यानी ये कितना आ गया? 8 न्यूटन। तो लिमिटिंग फोर्स कितना निकल के आ गया? 8 न्यूटन। और हम लोग आंसर क्या टिक करके आ जाएंगे? 8 न्यूटन। एक्चुअल में इसका आंसर 8 न्यूटन नहीं होगा, ठीक है। और ये navy AA के पैटर्न के लेवल का एकदम क्वेश्चन है, हम 8 न्यूटन टिक करके आ जाएंगे, लेकिन एक्चुअल में इसका आंसर ये नहीं है। तुम खुद सोचो इसका मतलब क्या है कि इस पर जो limmiting friction लग रहा है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में कितना लग रहा है? 8 न्यूटन। अब तुम खुद सोचो 6 न्यूटन फोर्स से जो अप्लाइड फोर्स तुम लगा रहे थे उस फोर्स से limmiting friction क्या हो गया? ज्यादा। अगर limmiting friction हो गया ज्यादा तो बॉडी अब किधर मूव करने लग जाएगी? इधर की तरफ। खुद सोचो क्या कभी ऐसा होता है कि बॉडी रखी है और बिना फोर्स लगाए वो अपनी तरफ यानी मेरी तरफ चली आएगी बिना फोर्स लगाए? कैसा होता है कभी? नहीं होता ना। लेकिन यहां तो यही हो रहा है कि 8 न्यूटन का लिमिटिंग फोर्स निकल के आ गया, यानी अप्लाइड फोर्स से लिमिटिंग फोर्स हो गया ज्यादा, और लिमिटिंग फोर्स ज्यादा हो गया तो बॉडी अपने आप मोशन में आ रही है। क्या ऐसा कभी होता है? इसलिए इसका आंसर ये नहीं होगा।
ठीक है, तो देखो इसको अभी आगे कैसे सॉल्व करेंगे। अब आप देखो कि जब बॉडी रेस्ट में होती है, when body is in rest, ठीक है, तो बॉडी एट रेस्ट, अगर बॉडी रेस्ट में होगी तो कंडीशन क्या होती है कि जो अप्लाइड फोर्स होता है, ठीक है, वो किसके बराबर होता है, limmiting friction के, यानी सीमांत घर्षण के। भाई जब बॉडी कब रेस्ट में, रेस्ट में कब होती है, जब उस पर जो फोर्स लग रहा है अप्लाइड फोर्स और limmiting friction, वो दोनों कैसे हो, इक्वल। अगर अप्लाइड फोर्स ज्यादा हो जाएगा limmiting friction से तो बॉडी किसमें हो जाएगी, मोशन में, और रेस्ट में रहना है तो दोनों क्या होनी चाहिए, बैलेंस इक्वल। सिंपल है। तो अब देखो लिमिटिंग फोर्स किसके बराबर होना चाहिए, अप्लाइड फोर्स के। कब, जब बॉडी किसमें हो, रेस्ट में। और हमसे क्वेश्चन में क्या निकलवा रहा है कि बॉडी रेस्ट में है, निकालो friction force. तो अब बताओ यहाँ जो friction force होगा, limmiting friction होगा, वो किसके बराबर हो जाएगा, एफ अप्लाइड के। और एफ अप्लाइड कितना है, सिक्स न्यूटन। तो आपका आंसर क्या होगा, सिक्स न्यूटन। तो ठीक है, तो मैं बोल सकता हूं यहां पर जो limmiting friction होगा वो कितना होगा, सिक्स न्यूटन। आपका आंसर ये होगा। ठीक है, तो I think चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हुई होंगी। इसको बहुत समझना जरूरी है क्योंकि अपन लोग क्या करते हैं, यहीं से इसका आंसर टिक करके चले जाते हैं। क्या तुम खुद सोचो आठ न्यूटन, क्या ऐसा कभी होता है कि बॉडी बिना फोर्स लगाए अपने आप मूव करती हुई मेरी तरफ आ रही है? ऐसा कभी होता है क्या? नहीं होता। ठीक है ना। तो रेस्ट के टाइम पे क्या होता है, ये कंडीशन फॉलो होती है। ठीक, इसको नोट करो। इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन और एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो क्वेश्चंस, क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि हमारे पास एक आठ किलोग्राम का बॉक्स है या ब्लॉक है और उस पर मैं दस न्यूटन का फोर्स लगा रहा हूं। ठीक, तो हमसे सवाल के अंदर पूछा है कि फाइंड द friction force, यानी घर्षण बल बताओ। इस सवाल के अंदर ना तो हमसे ये बोला कि बॉडी मोशन में है, ना हमसे ये बोला कि बॉडी रेस्ट में है। ठीक है, सवाल के अंदर नहीं बोल रहा कि बॉडी रेस्ट में है या बॉडी मोशन में है, सिंपल ये बोल रहा है कि बॉडी का क्या निकालो, friction force. अगर ऐसा क्वेश्चन दे रखा हो जिसमें डाटा गिवन ना हो कि बॉडी रेस्ट में है या मोशन में है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले चेक करना है कि कहीं बॉडी मोशन में तो नहीं है। तो आपको कैलकुलेट करके चेक करना पड़ेगा कि बॉडी मोशन में तो नहीं है। ठीक, और उसके अकॉर्डिंग फिर आप अगर बॉडी मोशन में नहीं है तो limmiting friction कैलकुलेट करोगे, अगर बॉडी मोशन में है तो काइनेटिक friction एक्सप्लेन करोगे। ठीक है ना। तो देखो यहां पर डाटा जो गिवन है वो म्यू एस की वैल्यू 0.4 और म्यू के की वैल्यू कितनी है, 0.2। देखो अब मुझे क्या करना है, क्वेश्चन के अंदर नहीं दे रखा कि बॉडी रेस्ट में है या मोशन में, तो सबसे पहले क्या चेक करना है कि बॉडी कहीं मोशन में तो नहीं है। तो देखो ये 8 किलोग्राम का बॉक्स है और 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, ठीक। तो मैं सबसे पहले क्या करूंगा, limmiting friction लगाऊंगा, ठीक है। तो limmiting friction की जो वैल्यू है वो कितनी थी, mu S into N, clear. और म्यू एस की वैल्यू कितनी है, 0.4, और एन बताना है मुझे। तो देखो डाउनवर्ड डायरेक्शन में इसका वेट लगेगा एम जी, ऊपर क्या लगेगा एन, और एन किसके बराबर होगा, एम जी के, और एम की वैल्यू कितनी है 8, और जी की वैल्यू 10, तो लगभग कितना आ गया 80। तो 0.4 इंटू एट्टी का मतलब क्या हो जाएगा, आठ चौक बत्तीस यानी 320, यानी थर्टी टू, 32 न्यूटन। कितना लिमिटिंग फोर्स लग रहा है, 32 न्यूटन, यानी पीछे की तरफ कितना लग रहा है लिमिटिंग फोर्स, 32 न्यूटन। कंडीशन क्या बन गई कि लिमिटिंग फोर्स क्या हो गया, अप्लाइड से ज्यादा। अभी जो फर्स्ट क्वेश्चन था सेम सिचुएशन बन रही है। इसका मतलब होता है कि बॉडी रेस्ट में है, बॉडी मोशन में नहीं है। यानी आप देखो अप्लाइड फोर्स से लिमिटिंग फोर्स ज्यादा हो गया, मतलब क्या कभी रखी हुई बॉडी अपने आप बिना फोर्स लगाए अपने आप मूव करती है? क्या कोई बॉक्स रखा है मेरे सामने और बिना फोर्स लगाए वो अपने आप मेरी तरफ मूव करेगा? पॉसिबल ही नहीं है, एग्जिस्ट ही नहीं करेगी चीज। लेकिन यहां देखने को मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि इस कॉन्सेप्ट का मतलब क्या होता है कि body will not moving, body will not moving, body इस केस में मूव नहीं कर रही होगी, इसको हम क्या मानेंगे, रेस्ट। अगर बॉडी रेस्ट में होगी तो मैंने क्या बताया था, अप्लाइड फोर्स किसके बराबर होगा, limmiting friction के। तो अगर बॉडी रेस्ट में आ गई यानी बॉडी मूव नहीं कर रही है, तो इसका मतलब किसमें, बॉडी रेस्ट में। अगर बॉडी रेस्ट में है तो अप्लाइड फोर्स किसके बराबर होगा, limmiting friction के। और अप्लाइड फोर्स कितना है, 10 न्यूटन, तो लिमिटिंग फोर्स भी कितना आ जाएगा, 10 न्यूटन। बात क्लियर है? तो आपका आंसर क्या होगा, 10 न्यूटन। क्लियर। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन के अंदर आपसे बोल रहा है कि आपके पास एक ब्लॉक है और उस ब्लॉक का जो मास है वो 8 किलोग्राम है और उस पर जो अप्लाइड फोर्स लग रहा है वो 42 न्यूटन का लग रहा है, ठीक है। और यहां भी सेम म्यू एस की वैल्यू दे रखी है 0.4 और म्यू के की वैल्यू दे रखी है 0.2, और हमसे बोल रहा है फाइंड द friction. इसमें भी हमसे क्या बोल रहा है, फाइंड द friction. ये नहीं बोल रहा कि रेस्ट में है या मोशन में है, सिर्फ बोल रहा है कि फाइंड द friction, ठीक है। तो यहां भी सवाल के अंदर क्या बोल रहा है, फाइंड द friction force, यानी घर्षण बल की वैल्यू बतानी है, friction force. तो ऐसी सिचुएशन में अगर नहीं दे रखा डाटा कि रेस्ट में है या मोशन में, तो सबसे पहले हमें ये चेक करना है कि बॉडी मोशन में तो नहीं है। तो आप देखो मोशन में निकालने के लिए आप क्या चेक करोगे, एफ एल, एफ एल बराबर क्या आ जाएगा, म्यू एस इंटू एन, ठीक है। अब देखो म्यू एस की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, 0.4, 0.4, एन आप निकाल दो, देखो वेट किस एम जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, एन ऊपर लगेगा, एम कितना है 8, जी कितना है 10, तो कितना आ गया 80, तो ये आ जाएगा 80, तो करीब कितना आ गया 32 न्यूटन। अब आप देखो जो लिमिटिंग फोर्स है वो कितना आ गया 32 न्यूटन। अप्लाइड फोर्स क्या हो रहा है ज्यादा, और मैंने अभी क्या सिखाया था, अगर अप्लाइड फोर्स ज्यादा हो लिमिटिंग फोर्स से तो आपकी बॉडी किसमें होगी, मोशन में। तो यानी ये बॉडी क्या कर रही होगी, मूव कर रही होगी, ठीक है। तो यहां कौन सा friction निकालोगे आप, काइनेटिक friction. क्या निकालोगे आप, काइनेटिक friction, जिसकी वैल्यू कितनी होती है म्यू के इंटू एन। अब देखो म्यू के की वैल्यू कितनी है 0.2 और एन की वैल्यू कितनी है, एन की वैल्यू कितनी है आई थिंक 80, ठीक है। तो कितना आ जाएगा 160 यानी पॉइंट यानी 16, कितना आ गया 16 न्यूटन। तो इस पर काइनेटिक friction कितना लग रहा होगा, दैट इज 16 न्यूटन, ठीक है। तो समझने वाली बात क्या है, ये है मेन चीज, ठीक है, कि जो लिमिटिंग फोर्स है अगर वो ज्यादा हो अप्लाइड फोर्स से तो ऐसा केस एग्जिस्ट नहीं करता। इसका मतलब ये होता है कि बॉडी किसमें है, रेस्ट में, बॉडी मूव नहीं कर रही है, अपने आप बॉडी मोशन में नहीं होती। बिना अगर जब तक अप्लाइड फोर्स ज्यादा नहीं होगा limmiting friction से तब तक बॉडी मोशन में हो ही नहीं सकती। अगर इस कंडीशन को फॉलो कर रहा है कॉन्सेप्ट तो इसका मतलब ये होता है कि बॉडी मोशन में नहीं होगी। तो आप कौन सा लॉजिक लगाओगे, रेस्ट वाला, दैट इज एफ एल बराबर अप्लाइड फोर्स, ठीक। तो ये चीजें आप नोट करो। इसके बाद एक और कॉन्सेप्ट कराना है मुझे भी। अब देखो, अब मैं आपको एक क्वेश्चन कराता हूं, ठीक है, और उसको एक्सप्लेन भी करूंगा। क्वेश्चन ये है कि which is easier task, easier task. Option A मान के चलो पुश यानी धक्का लगाना, और ऑप्शन बी पुल यानी खींचना। अगर मेरे पास एक 50 किलो का एक बॉक्स है, ठीक है ना, उस बॉक्स को खींचना आसान होगा या धक्का लगाना उसको आसान होगा? यानी ये बॉक्स है इस तरीके से 50 केजी का, इसको खींचना आसान होगा या इसको धक्का लगाना आसान होगा? ठीक, ये मुझे बताना है आपको। अब देखो एक्चुअल में किसी बॉडी को पुल करना, ठीक है, आसान होता है, खींचना क्या होता है आसान। तो इसका आंसर क्या होगा, पुल करना। क्यों खींचना क्यों आसान होता है? क्योंकि कि जो नॉर्मल रिएक्शन है इस पर, जो नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है वो नॉर्मल रिएक्शन क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, ठीक, इस वजह से ऐसा होता है। आपको मैं पूरा एक्सप्लेन करता हूं, देखो, ठीक है, ये तो चीज याद रखो अभी आप कि अगर हम किसी बॉडी को पुल करना है या पुश करना आसान होता है, पुल करना यानी खींचना उसको, क्यों? क्योंकि उसका नॉर्मल रिएक्शन वो क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, इस वजह से ऐसा होता है। देखो मैं इसको कंप्लीटली एक्सप्लेन करता हूं। देखो मैं आपको पहले पुल का एक्सप्लेन करता हूं, फिर आपको पुश का एक्सप्लेन करता हूं, ठीक।
ये मेरे पास एक बॉडी है, ठीक, और एक ये बॉडी है, मैं इसको खींच के ले जा रहा हूं, पुल, यानी इस तरीके से इस पर क्या कर रहा हूं, खींच के ले जा रहा हूं और एफ फोर्स से लेके जा रहा हूं, ठीक। और पुश का मतलब क्या है, मैं इसको इस तरीके से इस पर धक्का लगा रहा हूं एफ फोर्स से, ठीक। अब देखो इसको मैं, एम मास का ब्लॉक है कोई, ये एम मास का ब्लॉक है, इसको मैं, इसका जो वेट होगा वो कहां लगेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, दैट इज एम जी, तो इस पर नॉर्मल एक्शन फोर्स कहां लगेगा, ऊपर की तरफ। अब मैं इसको ऐसे बोलूं कि अगर ये एंगल थीटा पे, यानी ये एंगल थीटा है, ठीक है, तो इसके दो कंपोनेंट होंगे, जहां से एंगल थीटा बन रहा होगा वहां कौन सा कंपोनेंट होगा, कॉस ऑफ थीटा, और दूसरा वाला क्या होगा, एफ साइन थीटा। क्लियर। अब आप इसमें देखो पुश वाले केस में अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं तो कोई प्रॉब्लम, भाई फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है तो डायरेक्शन तो सेम है ना, डायरेक्शन चेंज थोड़ी ना किया तो वेक्टर कभी चेंज नहीं होगा। डायरेक्शन चेंज करने पे तो वेक्टर चेंज होता है, लेकिन डायरेक्शन देखो जिस डायरेक्शन में मैंने उसी डायरेक्शन में लिख दिया, कर सकता हूं मैं इसको। अब आप देखो अगर ये इस तरीके से इसका ये एंगल थीटा है तो इसके दो कंपोनेंट, एक तो ये वाला एफ कॉस थीटा और एक ये वाला क्या हो जाएगा, एफ साइन ऑफ थीटा, और डाउनवर्ड डायरेक्शन में इसका वेट लगेगा क्या, एम जी, ऊपर की तरफ एक फोर्स लगेगा normal reaction force, that is N. इतनी बात क्लियर। अब आप देखो यहां जो नेट फोर्स होगा, यानी कहां लग रहा है, ऊपर की तरफ, देखो एन और दो फोर्स लग रहे हैं ऊपर की तरफ, एक तो एन लग रहा है, एक एफ साइन थीटा लग रहा है, ठीक है। इन दोनों का sum N plus F sine theta का बराबर किसके होगा, एम जी के। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए भाई। नेट फोर्स किसके बराबर होगा, एम जी के, और नेट फोर्स का मतलब क्या है, ऊपर की तरफ दो फोर्स लग रहे हैं, एक तो एन और एक एफ साइन थीटा, दोनों को जोड़ोगे, दोनों को जोड़ के किसके बराबर लगेगा, एम जी के। जब सिर्फ नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की तरफ लगता था और नीचे क्या लगता था, एम जी, तो हम क्या लिखते थे, एन बराबर एम जी। अब लेकिन ऊपर कितने फोर्स लग रहे हैं, दो फोर्स लग रहे हैं, तो इन दोनों को ऐड करो, बराबर किसके हो जाएगा, एम जी के, ठीक है। तो यहां से अगर आप एन की वैल्यू निकालोगे तो क्या निकल के आएगी, M G minus F sine theta, ठीक है। तो यहां से अगर आप एन की वैल्यू निकालोगे तो आएगी M G minus F sine theta. इतनी बात क्लियर, ठीक। अब इस केस में देखो आप, यहां क्या होगा, यहां जो नेट फोर्स होगा यानी एन जो होगा वो किसके बराबर होगा, एन, एन बराबर M G plus F sine theta, M G plus F sine theta, इन दोनों का सम एन के बराबर होगा। क्लियर।
ये तो देखो, ये जो कंडीशन निकल के आई वो किसकी है, पुश की, और ये किसकी है, पुल की, यानी खींचने की। अगर आप फॉर्मूला देखते हो तो आपको पता है F बराबर क्या होता है, म्यू इंटू एन, और एन की वैल्यू यहां से क्या निकल के आ जाएगी, F अपॉन यू रख सकता हूं। तो यहां एन की वैल्यू अगर मैं F अपॉन यू रखूंगा तो F बराबर क्या निकल के आ जाएगा, म्यू इधर पहुंच जाएगा, mu M G minus F sine theta, और यहां क्या आ जाएगा, F बराबर mu M G plus F sine of theta. बोलो कोई प्रॉब्लम? अब आप देखो friction force यहां पे क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है, और यहां friction force क्या हो रहा है, घट रहा है। और जहां friction force कम होगा तभी तो बॉडी मोशन में होगी, यानी अगर अप्लाइड फोर्स उस पर ज्यादा होगा friction force से तभी तो बॉडी मोशन में होगी। और आप देखो पुश के अंदर क्या हो रहा है, पुश के अंदर friction force बढ़ रहा है, क्या हो रहा है, friction force बढ़ रहा है, ऐड हो रही है चीजें। अगर friction force बढ़ जाएगा तो बॉडी कम मोशन में होगी, बॉडी तो रेस्ट में होगी और हमें उसको धक्का लगाने में तकलीफ आएगी, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसकी बात करूं तो यहां देखो क्या हो रहा है, mg minus F sin theta, यहां घट रहा है, friction force कम हो रहा है, तो यहां जो फोर्स लगाना पड़ेगा वो हमें इजियर होगा उस बॉडी को खींचने के लिए, ठीक। यहां से हम ये भी देख सकते हैं कि देखो आप कि F किसके बराबर था, म्यू एन के। अगर friction force कम होगा तो एन भी क्या होगा, कम। इसलिए मैंने इसका आंसर क्या दिया था कि पुल को यानी खींचना आसान होता है, क्यों? क्योंकि नॉर्मल रिएक्शन क्या होता है, कम। आप देख रहे हैं friction कम होगा, अगर friction कम होगा तो नॉर्मल रिएक्शन भी कम होगा, ठीक है। ये navy AA में पूछा गया क्वेश्चन है जो मैं आपको यहां एक्सप्लेन कर रहा हूं, ठीक। तो ये मैंने पूरा एक डिटेल में पूरा आपको कंप्लीट एक्सप्लेन किया है, ठीक। अब देखो, अब आपका बचा, अभी मुझे आपको और कवर करना है, एक तो करना है एंगल ऑफ रिपोज, विराम कोण, और एक आपको मुझे भी एक्सप्लेन करना है एंगल ऑफ friction. इसके बाद आपको friction के पार्ट थ्री के अंदर ये दोनों चीजें एक्सप्लेन करूंगा, एंगल ऑफ रिपोज, विराम कोण और एंगल ऑफ friction, ठीक है। तब तक वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले।